पड़ना मचड़ दिखला, देपाने सरवत दापला, सरवत दापला, सरवत दापला नहीं परकास हमारा पैयो, पटना चैर दिखे पबने, ओ, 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 खुशियार हो जाओ खबरदार हो जाओ और चोर जड़े ने जागत मुसियत हो रे पाई सुते अंदीदां गल शड़ो ओ जागदें हो या लुटके लेगे जा रहे ने दुनिया खुशियार हो जाओ खबरदार हो जाओ तंदृस्त हो जाओ नेंदनु त्याओ आसनु शड़ो जागगँ हो जागँ हो सुते हो चले आवन जारा जागले हो रे मना जागले हो कहां गाफल सोया तो रहून अपने रस्ते दे अपनी मंजले मक्सूद वालवद चिर क्यों लाया हो या आलसकों कीता हो या दलद्र क्यों कीता हो या ऐसे ने कई प्रमान गुरू बानी वे चाहन इननने मान वेच डर है कि जे गुरू सहब जी ने नगारा बनाया नतीजह निकलेगा कि जु होवेगा लडाई होवेगी और इनननों लडाई नी सी चंगी लग दी और इसे तरह पूजादा तान खाके गुरू कर दे लंगर निया रुटियां खाके ना दी मतबुद प्रस्ट होई बंदगी नहीं पजन नहीं सेवा नी परुपकारी पामना नहीं इस करके ए डर दे ह एक गुरू सब्जी नो आपता कोश कया नहीं सागधे एनी नहीं दे विच हिम्मत नहीं फिर इनन दे कोल एक उपचार सी खल साजी ओपचार से सतकार जोग माता नानकी जी साही साइब साथ गुरू शरी गुरू कलगी तर पाथछा जी महाराजी दे दादी जी साहीब जी महराज सचे पाशा जी उनना दे माता जी माता नानकी जी साहिब और दिशमेश पिता जी महराज जी दे माता जी माता गुजरी जी साहिब ए दो गुरू माता माहन गुरू महल वेच गुरू कर वेच जिनना दा बड़ा अदब वदर है जिनना दा बड़ा ही सतकार है और गुरु सेफ जी भी हमेशा दरबार विच जानतों पहला माता जी नू नमशकार करके अशीश अशीर वाद लाके सत्गुरु जी माहराज दरबार वे जाया करदे सन्न ऐसावी बचन खाल साजी आंदाए तहास वे इस करके मसंद जेडे ने सबतों पहला गुरु के महलां दे वेचे कहे माता नानकी जी साहिब और माता गुजरी जी साहिब उन्हानों जाके बेंती कीती कि माता जी गुरू सहभ जी ने नकारा बनाया होया और गुरू सहभ जी अमर जे डिया हो कच्छी है मतलब नौजवान ने इना दे कैन दो पाओ के गुरू सहभ अजे अनजान ने शब्द उन्दा के उमर कच्ची यह ना दी है जे नौजवान ने यांगे एज ने जे गुरू सहभ जी ने नगारा बनाया जे थे पीमचंद राजा और आदक पहाडी राजे सड़े नल वेर विरोध करनगे उथे और अंग जेव दे वेर दा शकार वी सानू होना पवेगा इस करके आप जी जाके गुरू सहभ जी नौ सहभ जा दे नू समझाओ उना नौ बेंती करोके नगारा बन कर देन इदे विच वेर है, विरोध है, लड़ाई है, चगड़ा है, फसाद है और गुरू सहभ जी ने अकारन बढ़ी या भोजा रखी या होई याने जिना नू तनकाहा देनी या पेंदी याने जिना दे अस्तरा शास्तरा दा कोड़ियां दे अना अनाज दा इंतजाम करना पेंदा बस्तरां दा कपड़ियां दा प्रबांद करना पेंदा वो बोज साडेते बन दा है सानू माया ले आके देनी पेंदी है, मसंदानू इस करके गुरू सहभ जी ने रुको को शांत रहें अपने अनांद वे च रहें, लोग पूजा कर देने, पूजा कराई जान लोग मान सनमान देने, मान सनमान ले जान और चुप रहा क Запना समान कट लेन इन्यवह इस तरह जो मसंदान जाके माता जी नो बेंती कर देने और अगो माता जी जिमें गुरु सेफजी नो जाके बेंती कर देने और गुरु सेफजी की जवाव देने नगारे बारे कोछ होर भी बेंतीयां करनी अगे जाके जिमें सद्गुरु जी महराजी दा उच्चा सुचा बे मिसाल लासानी इतहास आरेया जितने भी सरीर दिशमेश पिता जी गोद वेच बैठेयों खालसा जी एकाकरता बनाओ स्रीगुरु कलगीता अर्मारा जी दे चरना दाते हंतरो रसना पुवितर कर दे होई प्यार दे नालका जी किया खो जी सत नाम सिरे बाहे गुरु जी यांते जानी पर खुटाई इस करके मसंदा ने कहा के माता जी इस गलवेच वेर विरोध लड़ाई है ते चकड़ा जाने हैं जानता है तेले बतानसों मचे लड़ाई ये खुरु सहब जी नगारा बनाके नगारा जानके ते साड़े कोली राजा पीम चंद है और होड़ भी बाई तार दे बाई राजे ने उनना दे नल साड़ा वेर विरोध होवेगा जोद होवेगा ओ साड़ा नगारा कदे भी पसांदनी करने के क्योंके नगारा जे डाई शैनशाही दा परतीक है इसमे आनक उपाद उठे है इस करके जे नगारा गुरु सहब जी बनाके विजाउन गे ते अनेका यो पद्द्रव लड़ाई है ते चगड़े होड़े होड़े पासिकरन पी संसे पैह और इस करके होरता शड़ो महराद साड़े एथे रहन विच्वी शंशाह है मतलब सानू अनांद पूर भी शड़ना पैसा कदा है इस सारा को जो समाज शड़ के इस करके गुरु सहब जी नू बेंती करो के शांत रहन अपने पुतर अब हैं समझाब इस करके आप जी जाओ जाके सहब जादा जी नू कलगी तर पात्षा जी महराज जी नू समझाओ और सद्गुरु जी महराज जी नू जाके बेंती करो के किसे ना किसे त्रिके दे नाल ओ टल जान समझ जान नकारा नाब जाओना बड़े गुरू खाष्टा मुरण कीना और एक अलगोर जाद रहे शेमे पात्षा सहीव सत्गुरू गुरू अर्गो बिन सहीव जी महराज इना दे दादा गुरू उन्हाने जांगते जुद कीते बास सुदा सर को तजदीना जाहे निकलिया के उन्हानु अनादपुर सहीव इसे तरह अंबरसर सहीव जो सी शड़ना पया इना दा ख्याल है पर नहीं ख्याल सा जी गुरू सहीव जी ने अंबरसर सहीव नहीं शड़िया एस सद्गुरा दा कौत कसी जिनों जांग जुद हो लगा सी अंबरसर सहीव ते गुरू सहीव जी शड़नों शड़ के लोग अड़ कहें और जेड़े तो अड़े चो अंबरसरों आए ने अंबरसर दी संगत है जाँ जेड़े अख़वारां पढ़ दे उन्हानु पदा होवे का पिछले दिनी भी शेड़े दो कि साल होगे उनके नगर निकम अंबरसर ओ शेड़ी किसे गली दी पुटाई कर रहे हैं पुट रहे हैं ते उन्हानों सुरंग मिली सी एक जेड़े ता हासकार सान अंबरसर दे आसपास दे हो और पंजाब दे परसेद जेड़े दोना ने जाके सुरंग दियां ओ इटां देखियां ते ओ इटां जेड़ी हैं सन प्राणियां इटां सन और ओ सुरंग बाद वेच पता चलिया कि ये सुरंग जेड़ी है ये अकाल तक तो लेके ते लो गड़ तक आपस वेच ओ अटैच सी जुड़ी होई सी गुरू सहब जी ने ऐसी सुरंग दी बनाई सी तांके लो गड़ दे किले वे जे फोजां दी कमी आवे गोली बुरूद सिक्के दी कमी आवे ते ओ इसे तरह सुरंग दे रहा ही अंदरों दी अनाज बस्तर सस्तर फोजां जेडियां ने ओपे जियां जाण गुरू सहब जी ने लो गड़ दा किला बार बार तांब नाया सी तांके हर मंदर सहब जी दा नरादर ना होवे और एभी कल जाद रहे जिदों मुगल सखान चड़ के आया खलसा जी आके तुर्कडे जेडे ने आनके श्री गुरू गुरू सहब जी माहराज जी दा अफमान नरादर ना करन जांग जुद जित्या किया सी उस्तो बाद माहराज चबाल नकर विच पहुंचे सान हो और ब्यंत माहराजी ने कोता कीते सान इतहास एग अलकेंदा पर इनन दे अंदर लाद डर जेडाओ को शुहूर कह रहा ए माताजी नो केंदे के माताजी वेखो गुरू हरकोवें सहब जी ने जंग जुद कीते ते उनना नुवी अंबर सर शभ छड़ना पया जैसे ही जंग जुद करांगे ते सानुवी अनंदपुर सहब शड़ के पजणा पवेगा और गुरू हरकोवें सहब जी महराजी ने जुद कीते और इने का प्रकार दे संकट दोख खाते तसीये उनने चले धुने पिखे तुमने बहुबारी और माता जी आप जी ने देखे भी हन और अपने नेतरांदे नल देखे ते कनांदे नल सुने भी हन देत कल की ग्याता बान और आप जी जान दे हों के समा केड़ा है और अंग जेवदा समा है और असी केड़े देश वेच रह रहे हैं पहाडी राजयां विच रह रहे हैं ये साड़े नल कदी भी मिलनी सकते इनना दा सदांत साड़े नल नी मिलदा इनना दा तर्म साड़े नल नी मिलदा इनना दे विचार नी साड़े नल मिलदे संसकार साड़े नल नी मिलदे इस करके माता जी सनु शांत रहना चाहीदा है च जंग जुद ना करना आपर भीला सिकर हमन पाए और फोर जेड़े कौतक ने गुरु सहिव जी कर लेन जे चोजी करने हन कौतक ही करने हन ते फोर कर लेन परह बखेरा देहो हटाए और एकल जाद रहे जे गुरु सहिव जी महराज जंग जुद कर देने ते फेरे उदे विच बड़े उपद्र वहान, बड़े कलेश हान, अपने पुर में, इस करके जाके सद्गुरु जी महराज जिन्नु बेंती करो, कि असी अपने शैर विच रहना, और बड़े सुख देनाल रहना है, नीकी करो विचार न उर में, आप जी भी अपने मान वेच इस गलनु विचार लवो, और गुरु सहिव जिन्नु भी बेंती करो, कि इस गल्दी हिर्दे विच बिचार किती जावे, जुनत मसंदन की असबानी, इस तरह सुन करके मसंदन दा ए बचन, ए बेंती जड़ी सी मसंदन दी सुन के, तिरी गुजरी चित चिंता ठानी, उस वेले माता गुजरी जी साहिब, उन्हाने माने वेच भी थोड़ी जी चिंता किती है, आची कर है, ना बनहत मामा, और जिया के वाके गलता तो वाड़ी ठीक है, के गुरु सहिव जी माराज ठीक ही करनगे जे नगारा ना वजाउन गेता, नगारा ना बढ़ाउन गे, ता ए दे वेच चंगा ह जी रहेगा, वदहब खेरा संकट कमा, आचे गुरु सहिव जी नगारा वजाउन दे हाँ, ते वाके ए ते कलेश दा कार है, बखेडा वैर वरोद ते उपद्रव चगडे कलेश वद जानगे, भून ठान कर के तक समा, जने इस तरह को जी कसमा, माता जी साहिब और मसंद ज बन गई है, हुन गुरु सहिव जी महराजी नु माता जी आप ही समझा लैंगे, हुन नगारा नहीं बज़ेगा, बर जो में सुत निकट हकारू, जोस वेले माता जी ने किया मसंद जानू के, कि तुसी चिंता नं करो, मैं सहिव जादा कल गी तर पाप साह जी महराजी नु और शीमे सत्गुरु जी महराजी दे जो परसंग होए जिमे इतहास होया जिमे जुद्ध होए ओ सारे में परसंग दिशमेश पिता जीनुं दसांगी जित कसमी पी बैठा नहारे जो होर गुरु सहिव जी महराजी दे कोड रैन वाले सिख सन सत्गुरान दे विशेश गुरु प्यारे हजूरिये चौर बरदार पहरेदार सलाकार अओदेदार आदक जड़े से आने सिख सन समझते हो समझाए बिचारे और माता जी ने किया कि मैं उन्हानों समझाओ मांगी उन्हानों विदसांगी कि गुरु सहिव जी नु ऐसीयां सलाहा ना देना जान उत्षा देन की गाथा और गुरूँ सहह जीनों हो ओर उच्छा देवाले अप्र जूड़ा देने असला कार के गुरूँ सहब जी वा कि जंग जुड़ करने चाही देशा देशा है Ge mathov हानिया हन, बचन बिलास हन, ओ कदे भी ना किते जाना, और ऐसा कोई भी बचन, जंग जुद वाला सहभ जादे दे, नाल ना किता जावे, मैं सब नू रोकांगी, मैं जो प्राता को अब हैं हकारो, यह उस वेले फिर, माता गुजरी जी सहभ जी ने क्या, के मेरे जो प्राता हन, माता गुजरी जी सहभ जी दे प्रा, मामा किरपाल चंद जी सा है, क्या उन्हानु अपने कोल बलावांगी, इन बातन ते कह हट कारो, और उन्हानु ए सारे बचन मैं चंगी तरह समझावांगी, और उन्हानु भी रोकांगी, मैं, भुरन पान जे तिन समझाब हो, और पांच प्रा, मैंदान ने जांग वे जुझे सान, पंगानी दे जुद वेच, और जिनना ने वड़े वड़े बहादरा नु लोहे दे चने च बोन वाली गल किती सी, ते माता जी केंदे, ओ जेडे पांच बीर बहादर ने सूर में पाई संगोशा यादक, केंदे मैं उन् और ये भी मैं बचन कहांगी, मामा किरपाल चंद जी सहीव जी नू मी होर स्याने गुर सिखानू, के गुरू सहीव जी रुखो, जे गुरू सहीव जी ने शिकार जाना, ते जान पर दूर ना जान, पाव आपने नगर वे चीरें, अनानदपूर सहीव जी दी हद हदोद जितों पहाडी राजियां दी विरास्त, रियास्त, उनना दी हद, उनना दा बॉर्डर शुरू होंद है, उस तों अगे गुरू सहीव जी पैर ना पाउंड, तांके वैर विरोध ना होवे, जित पर चाय सदन को ल्याव हो, और गुरू सहीव जी महराजी दे नाल जान, उनना दा मानपर्च जावे, शिकार खेड के, माननू होंसला या जावे ते वापस आजान, एक खालसा जी बाहर मुखी बचन ने, ए मसंदान दी बिरती है, मसंदान दी सोच है, उस सोच देने शायद, गुरू सहीव जी महराज मनो रंजन वास्ते ही, मैदाने जंग नू चंदेने जा शिकार नू चंदेने पर नहीं कौन जाने खालसा जी, गुरू सहीव जी महराज जी ता तरमजुद के चाए, सिर्फ तरमजुद दा मनविच बलावला है, के गुलमी दा जूला जेडा हिंदोस्तान दे कलो निकल जावे, हर आदमी अपनी मन मर्जी दे नाल अपने तरमदियां, रियास्ता जेडियां, रस्मों, रिवाज जेडेने उननों नभालवे, कोई किसे नू गुलाम ना करे, कोई किसे नू परेशान ना करे, गुरू सहीव जी महराजी दे मानदा ए आशाए खलसा जी, पर एस आसे नू समझनाई ना मसंदा दे वस दी घल और ये मसंद जेड़े ने गुरू करदा आना नाज खाके लंगर दिया रोटिया बहुत प्रस्ट होई जिनना दी एवी माता जी नो इस तरह जाके बेंतियां करदे हना जा हो सिकार ना दूर सिदाव हो और ये भी बेंती करांगी कि ये गुरू सहवधी माहराजी ने शिकार जाना ते दूर ना जाना चित पर चाए सदन को लियाव हो पास अपना चित पर चाके करे वापस लिया जाना मादा जी किंदे ने मसंदान दे कहाें थे कि जिम्ह मर्जी करके मैं सब नो रोक दे मांगे और सब नो गवाँगे कि पाई ना हक बिना कारण तो बिना किसी रीजन तो आप तो उसी वैर विरोधा कारण ना बनो दूपट रखे तो राख होता थे और जे जुरू सहब जी ने सूर में रखे ने अपने कोल उननों थोड़े कर देन, काट कर देन और बड़ी सीमत जी गिंटी बेचे रखन खर्चन कर आए तन जाते और क्या कि उन्नेक सूर में रखन जिन्ने आंक दियां तन खाहां अन अनाज दा खर्चा और जितने भी खर्चे ने फोजां दे उन्ना किही पसारा पसारे आजावे जिन्नीक अपने कोल आमदन है आमदन तो जादा पसारा ना पसारे आजावे और किसे भी तरीके दे नाल पहाडी राजे जो हन हिंदू पहाडी राजे उन्हां दे नाल वैर वरोद ना वदे बिगाड ना होवे मालक दे सन के दल पारा क्योंकि हो देशां दे मालक ने उन्हां दे कोल वड़ी वड़ी किंटी बेच फोजाने लाहू लशकर है तोन तो मात ते पनह मसंद ते इस तरह माता जी दो ये बचन सुने हा ते मसंद भी बड़े खोश होए कि मसमझावो सत्कुर नंद और क्या के माता जी साहिब वाक्य तो अड़ा बचन ठीक है उसी इस तरह ही जाके समझावो सहिब जा देनो हम हैं पूज से कल जग के रे और क्या की एक हो कि असी ते जगर दे पूज जो गहां संसार दे लोग संनु पूज देने अदब वादर कर देने सतकार कर दे मथे टेक दे हान समता द्रिष्ट सबन पर हे रे और संनु ता हरेक दे नाल सम द्रिष्टी दे नाली देखना चाहिए साड़े लिता सारे बरोबरी हैं पाही जोहों जित अपने सेवक जानो और चार्च पेरे सारे अनु अपने सेवक ही जानो के सारे साडे सेवक ही हाना नह भी रोद कहा सो पहां चानो ते गुरु सहब जिनु बेंती करो कि किसे नाल को इवरोद ना करना साडे ता सारे चेले हाना सारे सेवक ने पामे उबगाना पामे अपना पामे चोर पामे साथ ए मसंदा दी सोच है कि गुरु सहीब जीनों वे बेंती को कि साड़े ते सारे सेवक ने असी किसे नल की लड़ना मरना हुए पर नहीं खाल सादी माफ करना ए बिजनसमेन दी विर्पती है जो शुरु आत वे बेंती किती हो सोच दा है कि मिन्नों की फरक है कोई मरे कोई जीवे कोल पता से पीवे याली गल कि हमारा काम मनता क्या करे जनता हमेनी मालम वाली गल कि साड़ा काम बन जावे जनता पहमे जिते मर्जी मरे ऐसा नहीं खलसा जी एक सदार्ण व्यक्ती वेच और एक सादू वेच की फरक है इन्ना की फरक है और बड़ा वड़ा फरक है दिन रातों वड़ा फरक है जिमी असमान तो वड़ा फरक है फरक है कि सदार्ण मद्दा जिदों ही सोचता है अपनी सोचद है अपने पेट दी सोचद है जा प्रवार दे पेट दी सोचद है उस्तों उत्ते होदी सोच नहीं जन्दी सिरफ अपने वास्ते अपने वास्ते जा अपने वास्ते जिन्द है महात्मा, तर्मात्मा, परुपकारी लोग मुलुखता दे पले ली जिन्दे ने, सब दे पले ली जिन्दे ने और जाद रहे खल साजी जिन्ने सब दे पले ली जिने सब दे पले दा उपदेश देने और सबदे पले दे वास्तिया अपनी जिंदगी पतीत करनी है ओदी जिंदगी वेचे कुर्बानी दी जुरूरत मैसूस हुन दी है इसलिए हुन दी है क्योंके मतलब खोर बंदे जेडेने कदी नी चंदे कि सबदा पला हुए ते जो बंदा सबदा पला सोचेगा दने के thermu वाले भी लड़दे-मर्दे कि हों हाँ ? पर कोण जाने कुछ लोग अपने नि लड़देनें, अपने नी लड़देने कुछ लोग تharmu जुद के चाये सर्फ तर्मवास थे निखी वास थे और सद्गुरू गुरू गृ माराज जी ने सूर में दी पृपाश ह miser ऐ दसी है सूरा सो पहचानियां जो लराय दीन के हिट दीन दा मतलब तरमिय ते दीन दा मतलब टूरिब ही है दीन गृरिब बेलकलो मुफलिस मजबूर मझदूर ओदे वास्ते जो लड़दा है मरदा है ओ तर्मी है और तर्मदी दुनिया वे चो सूर मैं गुरु नानक सहब जी महाराजी दी नदरे अनायत वे चो परवान है ते साथ गुरु जी महाराज सचे पाशा जी नू इसम जोनदा जतन कर रहे ने गुरु सहब जी नू कहो कि असाने की लेना लोग सानू पूझ देने पूझा कराई जाओ असान की लेना वद्दू जंग जुद्धे पंगयां वेच पैके जुपट राख बे सहत नगारे और पूर में रखने ते नगारा वजाओना जो है नहीं राजन के काज उदारे जिता राजयां मारा राजयां दे कामने उनना दे कार जहाना मारन मरन काश्ट बढ़ पावना और मैदाने जाँग वेच मरना ते मारना एदे वेच पारी दुख है तुमको उच्टन एविका मावना जाके गुरु सहब जिन्हों बेंती करो के सद्गुरु जी तो अड़े वास्ते एजोग नहीं जुद करने लड़ाई करने इतियाद के पाखो जे मनना है और क्या के इतियाद के बेंतियां करो जे गुरु सहब जी महराज मन जाना और क्या के जे सारे सद्गुरु जी महराज जिन्हों जाके बेंतियां करने वार वार गुरु सहब जी मन जाना असमसलत करमात सिखाई कवी जी केंदे इस तरह सलाहां करके ना मसंदाने मादा जीन्हों सिखाया है और मसंदा टेक आमाता जीन्हों और मसंदाने मादाजीनू जो जिसमेल है समीपी गुर को और ते जोवी जो सद्गुरु जी महराज जी समीपाई है पाव गुरु सहब जी दा हजूरिया कोई चौरबरदार है कोई पैरेदार है कोई यवदेदार है को गुरू सहभ जी दे कोल सेवा करनवाला सद्गुरा नुबानी सुनावनवाला जो भी गुरू सहभ जी दे खास नेडे रेंड़ वाले सेखने नजदीकी हन हजूर ये हन जो भी मिलदा है सर्हा सिखावन आसै उरको और के दे मसांद जेडे ने उन्हानों भी सख़ों देने उन्हान दे मानबच्वी डर जेडा है ओ पैदा कर देने के जग जदनी करने चाही दे ने जि पराता गुजरी बुलवायो मता गुजरी जी साहिब उन्हा ने अपने प्राता अपने पाई सनमान जोग मामा जी साहिब मामा किरपाल चंप जी साहिब उन्हानों बुलाया है सारो हटाबन सब समझायो और सारा बचनों नों समझाया कि गुरु सेब जी रखो कि नगारा जो है कदी भी नवजाय जावे कुछ बेंत किनी खाल साज़ जरूर करनीया नगारे बारे नगारा दुनिया जान दी है कि एक नादब जाउनद आग्रिया है एक सा़ज है पर ए साज और सदार्म साज विच वड़ा फरक है एक साज है मंगते आदा साज है जो मंगते लोग आपने हाथे विच फढ़के ते गरीबा इसे तरह अमीर डेयां दी राजयां महराजयां दी तरीफ करके बढ़ियाई करके सोय ले गा के ते अपना पेट पर देने साज वभी साज है पर नगारा भी एक साज है वो खलसा जी हो साज है जो बादशाही दा परतीक है बादशाही दा एक बजन जुरूर जाद रहे और अंग जेब दा सका पुतर जो बाद वेच बहादर शाह नाम जेदा होया मौज़मो दा नाम सी जिनने अपना तखलस बहादर शाह रखिया सी जिदो एक काबल दा हाकम बढ़े आना इतास वेच लिखा के इनने उदो नगारा भजाया सी खुशी दे वेच सुये झने खबरीए झना जाके और अंग जेब नो खबर दिती के तेरे पुतर ने नगारा भजाया इतास के अंदा के और अंग जेब नो उसे बेले कलम चुकी ते इन एक पतर लेखिया इसी परवान्हा लेखिया हुकम नामा लेखिया अपने सके पुतर नूँ अपने खोन नूँ ते पतर लेके हुकम नामा लेके क्यासी बेटा नगारा निव जोना खुदा जे दो ते नो दिली दा तक निसीब करावेगा ना उदो नगारा वजाएगा वी चार टो ओलवजा के गजारा कर पर नगारा नी वी जाना खबरदार जे नगारा वजा हदोगी अपने पुत्र दा नगारा जो और अंग जेव नहीं सुन सकदा याद रहे और सथ गुरू गुरू तेग बहादर सभजी महारा जी दा कातल है गुरू तेग बहादर सभजी महारा जी ने ठीकर फोर दलीस सेर अपने सीस दा ठीकर आओदे सेर ते फोड़िया गुरु गोविन सिंग साब सचे पाशा जी रहा नगारा के में सुन साकदा सी जंग जोड होने जुरूरी सी एक दोहर बेंतियां ही करणिया ने याद रहे और आंग जेवने तेन चिठी हमारा जिनुन पे जीयां सा पहला क्या सी नगारा बंद करो फकीरो ते फकीरा मंगुरो गुरू साइब जी ने बंदने कीता दूसरी एरी का नगारा बंद करो ने ते जोदो वेगा गुरू साइब जी ने बंदने कीता कि शत्री को पूत हो बमन कोन है कि शत्री दा पुत्रा बमन दा नहीं कि डर जांगा खत्री को पूत हो बमन कोन है कहता प्याबत है जो करों और और जंजार जो तोक रहको तो इत्या कहां चेट तामें तरों अब रीज के दो हुआ मैं वा हुआ कहा हुँ एक जो हुआ हुआ बिन चैना बहुआ हुआ हो अज़ बहरा हो आज भी वग्याओं न बहरे हिल रमर्टियुन लेविगे थैंभा कोई नमो निसंदनहीं कैशे चानल और देखो आज भी वाज़ पिता जी ने जमीन बनाया ओदावी रंजीट नगारा रख plaint ते औरंग जे जे ते मानवे वलवला राख़दाए ओ ते खालसा जी मसंद जड़े ने ओवी डर दे ने ते ते बेंटी कर दे माताजी नू करहो हटावन सब समझाएओ सारे नू समझाओन दे के गुरु सहभी जी नू रोक देओ कि नगारा ना वजाओन ने ते जुद होनगे जंग होनगे और गैले इस तरह सब दे समझाये हुए माता जी उन्हाने मी जाके बेंती किती मामा जी साहे मामा करपाल चांदी सहभ जी नू और इसे तरह फिर जो गुरू सहभ जी दे पराज लग दे हुए साहन उन्हानों भी बेंती किती है जाके समझाया है और मामा जी ने एकल कही माता गुजरी जी सहभ जी नू के पैन जी नहीं तो अड़े केंटे मैं कहँए दे मांगा पर गुरू सहभ जी नू कोई हटा नी सकदा है और क्या जिस वेले गुरू सहभ जी दा आशा गुरू सहभ जी दा सदां तसी सुन दे यां समझ दे सान मानत बोलत ते मसब या फेर का हर कोई नू जी ऩा आशा सँन के गुरू सहभ जी दो बार बार ते गलां कर देने बसाम द kryप जব गुरू सहभ जी सह्घा जी ते समने वन दे और क्या कि उन्हां दे सम्मने कोई उल्टा बजन कर भी नी सकता, अइना परताब है मेरे मालक दा, कि मनोख दीता गल शड़, परताब तुमारा दे का जम दूत शड़ जाए, जम दूता दी भी कोई हमत नहीं है, सम्मने बोल सकता, जे कर तुम ते बर्जे हो जाए, और मामा जाओ, जरूर जाके बेंती करो, तो कह यानी के समझाए, जाके उन्हानों समझादेो, मसंदा दे कैन ते जाके बेंती कर दे उन्हानों, आपर भी खाय क्या सकत सुनावाना, और क्या कि तुसी उन्हान दे जन्नी हो, यन्म दाते हो, किसे होर विच समरथानी उन्हानों जे को कहे बहुर पच्छतावाना अगला दिया, कल दे दिवाना वे, सद्गुरां दे जीवन बिरतां दी लड़ी वार विचार कथा कर देया, ओ ये नेक प्रकार दी पोल चक दी शिमा गांतु सुझी देनी जी, लेख है गंतना शूटी है, काची पीतना सुद, जिसे है बजाए नान का, तेह गुर्मक निरमल बद्द। जे कर तुम ते बरजे उजाए, तो कही एहनी के समझाए, अपर भी कह क्या सकत सुना बन। जे को कहां बहुर पचुता बन। वाहि गुरुजी का खाल सा, वाहि गुरुजी की फते। तान्तान साहिब सत्गुरु श्री गुरु गुरु नानक देवजी महाराज तान दान साहिर सथ गुरू इश्री गुरू गुरू गुबिन दिसे